राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishna bhakti में। आज की इस वीडियो में हम काल भैरव जयंती, जिसे कालाष्टमी भी कहा जाता है, की सरल पूजा विधि देखेंगे। मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को हम काल भैरव जयंती के रूप में मनाते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन भगवान भैरवनाथ का जन्म हुआ था। यह तिथि भैरव बाबा से असीम शक्ति प्राप्त करने की तिथि मानी जाती है। आप हर महीने अष्टमी तिथि को भी ये पूजन कर सकते हैं या फिर आप विशेष रूप से मार्गशीर्ष महीने के कालाष्टमी का भी पूजन कर सकते हैं। अगर आसपास भैरव बाबा का मंदिर हो तो वहाँ पे आप पूजन जाके कर सकते हैं या फिर आप घर पर भी ये पूजन कर सकते हैं। तो देखिए, पूजा के लिए आप चौकी लगा लें, उस पर सफ़ेद या पीले रंग का वस्त्र बिछा लें। काल भैरव बाबा भी भगवान शिव जी के ही पांचवा अवतार हैं। इनके दो स्वरूप हैं। पहला बटुक भैरव जी, जो कि भक्तों को अभय प्रदान करते हैं, और दूसरा काल भैरव स्वरूप, जो कि बहुत ही ज़्यादा रौद्र रूप है। गृहस्थ जनों को बटुक भैरव जी का ही पूजन करना चाहिए या फिर आप शिव जी की पूजा कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे शिव जी का पूजन करूँगी। थोड़े से काले तिल का आसन देकर हम शिव जी को विराजमान कर लेंगे। आपके पास अगर शिवलिंग है तो आप उनकी भी पूजा कर सकते हैं या फिर आप फोटो की भी पूजा कर सकते हैं। गणेश जी भी हमारे फोटो में ही विराजमान है। तो सबसे पहले हम काल भैरव बाबा का आवाहन कर लेंगे। इसके बाद हम शुद्ध जल से शिवलिंग का अभिषेक करेंगे। इसके साथ हम कच्चे दूध से अभिषेक करेंगे। इसके बाद हम दोबारा शुद्ध जल से अभिषेक करेंगे। इसके बाद हम फोटो का शुद्धिकरण कर लेंगे। अब हम चंदन से तिलक करेंगे सभी को। आप भस्म अर्पित कर सकते हैं या फिर सफ़ेद चंदन से भी तिलक कर सकते हैं। काल भैरव जयंती के दिन बाबा काल भैरव की पूजा अर्चना करने से व्यक्ति भयमुक्त हो जाता है और जीवन के कई कष्ट, ग्रह दोष, नजर दोष, वास्तु दोष, टोना टोटका, भूत प्रेत आदि सभी समस्याएं समाप्त हो जाती है। इस दिन भगवान काल भैरव की पूजा करने से हमें रोगों से भी मुक्ति मिलती है। और आज के दिन भगवान भोलेनाथ को रोली से भी तिलक जरूर लगाए। इसके बाद हम वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित कर देंगे। अगर आपके पास काले रंग का कपड़ा है तो आप जरूर समर्पित करें। अक्षत समर्पित करेंगे, काले तिल समर्पित करेंगे। आप यहाँ पे बेलपत्र, समीपत्र जो भी आपको मिल जाए आप वो सब समर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हम जनेऊ समर्पित कर देंगे। आप चाहें तो काले उड़द और चावल भी दान कर सकते हैं और भगवान काल भैरव बाबा को समर्पित भी कर सकते हैं। लाल रंग के फूल अगर मिल जाए तो आप जरूर समर्पित करें। तो हम लाल फूल समर्पित कर देंगे।
इसके बाद हम भोग लगा देंगे। तो आप कोई भी मिठाई या फल या फिर उड़द दाल से बनी हुई किसी चीज़ का भोग लगा सकते हैं। नींबू अर्पित कर सकते हैं, गुड़ अर्पित कर सकते हैं। जो भी सामग्री आपको मिल जाए या फिर जो भी सामग्री आपके पास हो, आप उसी से पूजन कर सकते हैं। इसके बाद हम दीपदान करेंगे। तो मैं यहाँ पे पांच दीपकों का दीपदान करूँगी। तो देखिए, तिलों का आसन देकर हम दीपक जला लेंगे। दीपदान का विशेष महत्व है। तो आप सरसों के तेल का, तिल के तेल का, चमेली के तेल का, घी का या किसी भी तेल का दीपदान जरूर करें। दिए में थोड़े से काले तिल जरूर डालें। इसके बाद हम दक्षिणा समर्पित कर देंगे ताकि जो भी पूजा में कमी हुई हो वो पूरी हो जाए। इसके बाद हम आरती कर लेंगे। तो हम कपूर से आरती करेंगे। इसके साथ ओम काल भैरवाय नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए। भैरव चालीसा का पाठ करना चाहिए। इसके बाद हम क्षमा याचना करेंगे। तो जो भी पूजा में कमी हुई हो उसके लिए हम काल भैरव बाबा से क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करेंगे। तो इस तरह से हम कालाष्टमी, काल भैरव जयंती की पूजा करेंगे। आप ये पूजा शाम के समय प्रदोष काल में भी कर सकते हैं। मुख्यतः ये पूजा शाम के समय ही की जाती है। और देखिए, ये जो भोग प्रसाद हमने अर्पित किया है उसे हमें स्वयं ग्रहण नहीं करना चाहिए। आप दान कर सकते हैं या फिर आप काले कुत्ते को खिला सकते हैं। अगर काला कुत्ता ना मिले तो जो भी कुत्ता मिले आप उसे खिला सकते हैं या फिर आप दान कर सकते हैं। इसके बाद हम एक लोटा जल ले लेंगे और हाथ में थोड़े से काले तिल और फूल लेके हम कथा सुन लेंगे। कथा सुनने के बाद हम तिल और फूल भगवान के पास अर्पित कर देंगे। काल भैरव बाबा की पूजा करने से जीवन के सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। तो आप ये पूजा जरूर करें। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल Radhe Krishna bhakti को सब्सक्राइब करें। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।